अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने पहले बात की नॉन प्रॉफिट स्ट्रक्चर्स की, जो कि चैरिटीज़ के बेहद करीब हैं Social Entrepreneurship के हवाले से। इस मॉड्यूल में हम सोशल वेंचर्स के जो फॉर प्रॉफिट डिज़ाइन हैं उनके बारे में बात करेंगे। ऑफ कोर्स ये बिल्कुल बिज़नेस या कारपोरेट सेक्टर में जो डिज़ाइन होता है उसके बिल्कुल मुताबिक ये डिज़ाइंस होते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर वैसा ही होता है जैसे किसी फॉर प्रॉफिट कंपनी या कारपोरेशन का होता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो सोशल वेंचर है वो एक सोशल मिशन को परसू करता है प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने के साथ साथ, जबकि जो बिज़नेस या कारपोरेट या फॉर प्रॉफिट सेक्टर में जो डिज़ाइन होता है वो सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने के लिए होता है। उसमें किसी मिशन के हवाले से कोई इशू नहीं है कि मिशन को फॉलो करना है, किसी सोशल कॉज को फॉलो करना है। जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपने वेंचर के लिए फॉर प्रॉफिट स्ट्रक्चर्स या डिज़ाइन जो हैं उनको कंसिडर करते हैं, उनके पास ऑफ कोर्स बहुत सारी ऑप्शंस हैं, जैसे बिज़नेस के मुख्तलिफ मॉडल्स हैं उसी तरह। उसमें सबसे पहले जो है वो सोल प्रोप्राइटरशिप है। जैसे आपने सुना होगा कि वो सोल प्रोप्राइटर है अपने बिज़नेस का, कि कोई शख्स जो है, कोई सोशल एंटरप्रेन्योर जो है वो फॉर प्रॉफिट जो बिज़नेस उसने शुरू किया है उसका अकेला ओनर है। उसका मतलब क्या है, वो ना सिर्फ ओनर है बल्कि उस और वो अपनी जितनी भी इनकम अर्न करे उसे अपनी मर्ज़ी से ख़र्च कर सकता है अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए और जो सोशल कॉज है उसके लिए। लेकिन उसके साथ साथ उसका मतलब ये भी है कि टैक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी और जो रिस्क बिजनेस में इन्वॉल्व होता है, जो नुकसान हो सकता है, उन सब का भी वो अकेला ज़िम्मेदार है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप अट्रैक्टिव है इन टर्म्स ऑफ कंट्रोल कि एक शख्स जो है उसको अपने पूरे वेंचर के ऊपर कंट्रोल है, वो अपने जो रेवेन्यूज़ हैं उनको अपनी मर्ज़ी से चैनल कर सकता है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो काफ़ी हाई है, ख़ास तौर पर एक नए सोशल एंटरप्रेन्योर के लिए जिसकी शायद बिज़नेस स्किल्स उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं हैं जितने कि एक सीजन्ड बिजनेस पर्सन की होती हैं। दूसरी ऑप्शन जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स को फॉर प्रॉफिट सेक्टर में अवेलेबल है डिज़ाइन के हवाले से, वो है पार्टनरशिप।
पार्टनरशिप का मतलब है एक से ज़्यादा लोग, एक से ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो इकट्ठे होते हैं, वो दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा हो सकते हैं, वो आपस में शेयर करते हैं जो प्रॉफिट आता है उसको, और उसके साथ साथ वो जो कॉमन कॉज है या वो सोशल सर्विस जिसको डिलीवर करने के लिए उन्होंने ये फॉर प्रॉफिट बिजनेस या वेंचर रजिस्टर करवाया है, उस पर भी वो एग्री करते हैं कि उनका एक एग्रीमेंट है कि कितना जो प्रॉफिट है वो उस सोशल कॉज के लिए खर्च होगा, और उसके साथ साथ वो शेयर करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी या रिस्क जो होगा, टैक्स पे करना, जो मार्केट का रिस्क है और जो कंपेटिटिव रिस्क है, उस सारे को पार्टनर्स आपस में शेयर करते हैं। बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो सोल प्रोप्राइटरशिप वाली रहती हैं। इससे अलहदा एक मॉडल जिसमें उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो सोशल एंटरप्रेन्योर के ऊपर नहीं होती। जाहिर है बहुत सारे सोशल एंटरप्रेन्योर्स पहली दफ़ा कोई बिजनेस वेंचर कर रहे हैं, ख़ासतौर पर इनकम अर्न करने के लिए, और वो भी एक कॉज के लिए, तो उसमें एक लिमिटेड लायबिलिटी कॉरपोरेशन का कॉन्सेप्ट है एलएलसी, जिसका मतलब है कि एंटरप्रेन्योर एज अ पर्सन एक अलग लीगल एंटिटी है और जो वेंचर या बिजनेस या कारपोरेशन उन्होंने रजिस्टर कराई है वो एक अलग लीगल एंटिटी है। सो, अगर इस शख्स का कोई कानूनी मसला है तो उसका बिजनेस से कोई असर नहीं होना चाहिए, और अगर बिजनेस में किसी किस्म की कोई लीगल इशू आता है तो उसकी ज़िम्मेदारी उस शख्स पर नहीं आएगी बल्कि बिजनेस पर आएगी। तो इस लिहाज से एक तरह से एक लिमिटेड लायबिलिटी है एंटरप्रेन्योर के ऊपर कि अगर कोई इश्यूज़ होते हैं टैक्सेशन के हवाले से, रिस्क के हवाले से, लॉस के हवाले से, तो बिज़नेस अलग कंसिडर होगा और ओनर जो है एंटरप्रेन्योर वो अलग कंसिडर होगा। वाहिद इशू जो बिज़नेस एंटरप्रेन्योर्स और social entrepreneurs for profit design जो है लिमिटेड लायबिलिटी का, उसमें यह है कि ये अपने शेयर सेल नहीं कर सकते जैसे कि बिजनेसेस अपने शेयर सेल करते हैं। ये सारे शेयर्स जो हैं वो उस एंटिटी के, एक एंटिटी के पास ही रहते हैं, उन्हें आप स्टॉक पे एक्सचेंज नहीं कर सकते, उन्हें आप सेल नहीं कर सकते। एक और ऑप्शन जो अवेलेबल है वो कारपोरेशन है। ये एक ऐसा Organizational स्ट्रक्चर है, एक ऐसा डिज़ाइन है जो कि आपको लिमिटेड लायबिलिटी से एक कदम आगे ले जाता है। सोशल एंटरप्रेन्योर्स को अपने बिजनेस पर पूरा कंट्रोल है, कारपोरेशन है, उसका एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है जो कि सोशल एंटरप्रेन्योर के साथ काम करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं उनको परफॉर्म करता है और बिजनेस का प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने के लिए एफर्ट करता है, और उसके साथ साथ जो सोशल एंटरप्रेन्योर की ख्वाहिश है, जो उसकी कमिटमेंट है, जो उसकी कॉज है, उसके लिए रिसोर्सेज जो हैं उनको एलोकेट करता है।
कारपोरेशन में सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन जो है वो बेनिफिट कारपोरेशंस हैं, जिन्हें बी कारपोरेशंस भी कहा जाता है। इस कोर्स में हम पहले भी बी कारपोरेशंस का जिक्र कर चुके हैं। ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो सर्टिफाइड हैं कि वो किसी तरह का अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में एनवायरनमेंट को किसी तरह का नुकसान नहीं दे रही, उसमें कोई स्लेवरी या ह्यूमन एक्सप्लॉयटेशन इन्वॉल्व नहीं है, चाइल्ड लेबर इन्वॉल्व नहीं है और किसी भी किस्म का जो इस किस्म के हथकंडे होते हैं कंपेटिटिव मार्केट में वो वो इस्तेमाल नहीं करती, बल्कि वो सोशली रिस्पॉन्सिबल कारपोरेशंस हैं। ये बी कारपोरेशंस का कॉन्सेप्ट जो है वो सोशल एंटरप्रेन्योर्स में इंक्रीजिंगली पॉपुलर हो रहा है और दुनिया भर में बहुत सारे सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपने आप को rather than social entrepreneur B corporate के तौर पर आइडेंटिफाई करते हैं। तो ये वो सिचुएशन है जब नॉट फॉर प्रॉफिट में जो रिस्ट्रिक्शंस थी अकाउंटेबिलिटी की, स्क्रूटनी की, फंडिंग के हवाले से लिमिटेशंस की, उनसे तंग आकर फॉर प्रॉफिट सेक्टर में सोशल एंटरप्रेन्योर सोचते हैं कि ओके, हम अपना प्रॉफिट खुद जनरेट करेंगे, अपनी इनकम खुद जनरेट करेंगे और उसको अपने सोशल कॉज के लिए खर्च करेंगे। लेकिन इसकी भी लिमिटेशंस हैं। बाज़ औक़ात बिज़नेस और सोशल मिशन को बैलेंस करना मुमकिन नहीं रहता। अगर आप सोशल मिशन पे तवज्जो देते हैं तो आपका प्रॉफिट इफ़ेक्ट हो सकता है। अगर आप प्रॉफिट को परसू करते हैं तो हो सकता है आप एनवायरनमेंट को नुकसान दे रहे हों या आपको अपने सोशल मिशन के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। ऐसी सूरत में सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो हाइब्रिड ऑप्शंस पर चले जाते हैं, जिनका हम अगले मॉड्यूल में ज़िक्र करेंगे। Thank you.